अलो इस्टुएंट्स आज के इस लेक्चर से हम लोग इलेक्टो मेगनेटिक इंडेक्शन स्टार्ट करें और सबसे पहले टुएंट फॉल्स वाले क्वेस्टन दे फर्स्ट क्वेस्टन था कि अगर किसी कॉईल को आप नननिपंडिक पिर मेरक्षों तुसमें इक इंडूस्ट एम डेवल पूप एक्चल में क्या है कि नॉन उनिफॉर्म मेगनेटिक फिल्ड क्या है न ये भी दो तरीके से हो सकता है देखो एक तो अगर मेगनेटिक फिल्ड पूजीसिन का फंक्शन हो और एक मेगनेटिक फिल्ड टाइम का फंक्शन होगा तो जो फ्लक्स निकलेगा की एवल पोजिशन का फंक्शन hungry द्यान लां तो जो फ्लक्स निकलेगा वो बाइप लेकिन जो भी फ्लक्स निकलेगा वो रहेगा कॉंस्तेंट क्यों अ तो अबवेसे बात है इस केस में जो इन्डियू टीमे फोगा हो Resistance पिंदे वोगा है और अगर वो के वल टाइम का फंक्शन तौ फिर dairekt निकल जाएगा सिदहित उसमें में इंक्टीवारबमेंट है की तूस्थ में इसमें इंटोर्च लिकीनि फ्याइब केस हो गए कि आपको साथ में यह भी मेंशन करना चाहिए था कि नॉन उनिफॉर्म वह पूजिशन के साथ में है या फिर टाइन के साथ ठीक नेक्स सेलते हैं सेकेंड यह यह था यह बीटा और इसको इधर को ले जा रहे हैं कि और इसमें डॉट मैगनेटिक फिल्ड है कि आप से कहता है कि जो यह है कि वो पॉजिटिब ली चार्ज देने कि अगर आप एक चीज़ देखो कि अगर मालू मैं इधर ले जा रहा हूं तो जस्ट मान लेता हूं इससे पॉजिटिब चार्ज पर आप देखोगे कि पॉजिटिब चार्ज भी इधर को जा रहा है और एक तरीके से निगेटिब चार्ज भी इधर जा रहा हूं अब आप देखो कि अगर कि दोट मैंनेटिक फिड्ड और पॉजिटिब चार्ज इधर जा रहा हूं तो आप यह देखो पॉजिटिब चार्ज पे नीचे को फोर्स लगए कि और निगेटिब चार्ज पे उपर को फोर्स लगए कि राइट हैं डूल लगा के देखो आप नहीं है तो पॉस्टिव चाट पर नीचे और शे उपर पोपार रगे गा तो एक तो पास्टिव चाट फिलिफ मेंने और यहां नेगेटिफ चाल्स क्लेक्ट हो जाएका हो जो एक आपको इंडेक्टर दिया हुआ था और इसके एल की वैल्यू 1.8 इंटू 10 to the power minus 4 हिंडी देर की दिया और इसका जो रिजिस्टेंस दिया था यह 6 ohm दिया था अब इनको दो हाफ में तुम ब्रेक करते हो ठीक है और फिर इसको 15 वोड की बैटरी से कनेक्ट कर देते हो एक उस सर्केट का टाइम कॉंस्टेंट पूछा था और एक स्टेडी स्टेट करेंट जिसको हम आई नौट कहते हैं वो पूछा था अब इस वेसे ने गवर दुबारा रिपीट कर रहा हूं एक इंडेक्टर का कोपीशेंट आप सेल्प इंडेक्टर दिया था और रजिस्टेंज दिया था उसको आप दो हाफ में ब्रेक करते हो और पर पैरेल में करेंट करते हो यह भी देहां रखना जिसको हम आई नॉट कहते हैं वो दिया था आप यह देखो कि जब मैं इसको दो हाफ में करूंगा तो हर किसी गा अगर एल बाइट टू और आर बाइट टू रहे जाएगा ना इसके बाद पिर इनको पैरेल में करेंट करते हो तो आप यह देखो और आर्वाइट टू अगर पैरेल में होंगे तो नेट कितना हो जाएगा जड़ा देको नेट हो जाएगा और पूर जाएगा अच्छा इंडेक्टर में भी इसी टाइप से चलता है जैसे रेजिस्टेंस का चलता है तो एल बाइफोर आ गया अब आब यह वताओ कि टाइम कॉंस्टेंट कितना होता तो एल अपॉन आरहोता ना तो इसका उले एल भाइफोर अपॉन आरफाइपोर तो L by R आजाएगा, L और R की value रग देना, इतना second आजाएगा, अंसर क्यों, और steady state current कितनी हो जाएगी जरह देखेंगे, 15 volt की battery लगाई दुमने, अपन R by 4 आजाएगा, R by 4 1.5 हो गया, तो मेरे का से 10 ampere आजाएगा, I think समझ में आ गया होगा, जब आप 2 half में convert करोगे, break करोगे, तो हर section का L by 2 और R by 2 हो जाएगा, फिर उनको जब further आप parallel में connect करोगे, तो फिर L by 4 और R by 4 हो जाएगा, तो time constant हो जाएगा, L by 4 अपन R by 4, और steady state current क्या हो जाएगी, 15 volt अपन R by 4 इतना हो जाएगा, next सबते हैं, फूर्थ, आप से कहता है कि इसमें current इधर को जा रही है, और जो induced EMF मतलब power supply थी उसको switch off कर देते हो, switch off, तो फिर induced current की इस direction में होगी, लेंज लोग आप जानते होगे, कि left to right current कम हो रही है, switch off करने पर कम हो रही है, तो जो induced EMF generated होगा, वो उसी direction में current देगा, इसका मतला induced current कि इधर को जाएगा, तो left to right हो जाएगा, I think समझ में आ गया होगा, left to right current switch off करने पर, power switch off करने पर कम होगी, तो लेंज लोग क्या कहता है, कि जो induced current होगी, वो change को पूच करेगी, इस नहुंदा उसी direction में होगी, ठीप, इस टैप की question भी आपने काफी किये होगे, यह वन ओम दिया हो है, यह 15 वोड दिया हो है, और यह 5 मिली हेंडी दिया हो है, यह A, और यह B, और अभी जो current दे रही है, वो 5 एमपीर दे रही है, और यह current बढ़ रही है, at the rate of 10 to the power 3 एमपीर पर सेकेंड करेट से, तो तुम्हें VA-VB यह find करना कितना होगी? कोई नहीं potential की equation लगा दो, सबसे पहले मैंने VA लिखा, फिर तुम देखो, higher to lower जा रहे हो, यह higher है, यह lower है, इसका उन्दब minus IR होगा, फिर तुम lower to higher जा रहे हो, तो प्लस 15 होगा, और फिर जब current की direction में इंडेक्टर को cross करते हो, तो minus L di by dt रख देना, क्यों? नहीं है, जब current की direction में इंडेक्टर को cross करते हो, तो क्या लिखता हो, minus L di by dt और equal to vb आ गया, क्यों? अब यहां से value substitute कर देना, और va minus vb find कर देना, find va minus vb, लेकिन बस यह दिहान रखना है, यहां पर di by dt को नो width sign रख जाता है, जैसे for example current bird आई है, नहीं, current bird आई है, तो इसको कितना रखोगे? बताओ, plus 10 to the power 3 ampere per second record, अगर current काम हो रही होती, तो इसको तुम minus 10 to the power 3 ampere per second record आई है, फिके चलते है, next चलते है, single option correct, single option correct, यह uniform magnetic field दिया था, और इसको तुम इधर ले जाते हो, यह L side का square है, इसका resistance R है, यह B से आप ले जा रहे हो, और magnetic field B है, आप से कारता कि induced current कितनी होगी, तेरे खल से यह भी आपने class में कई बार किया होगा, यहां पर जो induced current होगी, वो 0 होगी, रीजन क्या है कि यह वाला magnetic field uniform दिया होगा है, इसका मतलब इसके अंदर से जो flux पास होगा, वो constant रहेगा, क्यों, नहीं है, because, जो भी flux होगा, वो क्या रहेगा होता होगा, constant रहेगा, और वैसे सीदे सीदे कितना हो जाएगा, तो B into S हो जाएगा, और S का मतलब B into L square हो जाएगा, क्यों, इतना flux constant होगा, तो इसका मतलब induced current क्या होगी, 0 होगी, नेक्स सब्सक्राइब, इतने में magnetic field था, B, और एक एक conducting loop है, ऐसे, और इसकी radius R दे रहे हैं, इसको V से ले जा रहे हैं, तो आपको इसके across potential difference निकलना था, कौन सा higher potential पर होगा, कौन सा lower potential पर होगा, एक बात बताओ कि यह तुमने पढ़ा होगा, पहली बात तो जो मैं card हो आ रहे होता है, उसको क्या कर देता हूं, स्ट्रेट कर देता हम, तो एक तरीके से यह हो गया, क्यों, इसको V से इदर ले जा रहा है, अब अगर आप इसमें apply करोगे BVL क्यों, तो potential difference क्या हो जाएगा, तो potential difference हो जाएगा BVL और L का मतलब डायमीटर हो गया, और डायमीटर का मतलब 2R हो गया, इसी मॉमेंटर को गूज रहता है, ज्यान रखाएगा, और अगर मैं इस पर RHR apply करोगे, जैसे यह A है, यह B है, तो अगर B उपर को जा रहा होता, ठीक है, अगर B उपर को जा रहा होता तो A higher potential पहोता अगर B उपर को जा रहा है, तो B higher potential पहोगा, तो VB greater than VA होगा, इसका उनलब VB minus VA, यह पिर हो जाएगा, B, B और 2R, आपके यह ऐसे ले जा रहेते हैं फिर से अगर आप देखोगे तो यह है मानलों यह बी है इस केस में क्या होगा देको है इस केस में एंजो बी से हायर होगा क्यों और जैसे आप गआप रहा एक व्याट मैंग्नेटिक पिलता तो नीचे बाला है पुटेंचल के सब्सक्राइब उसमीं किया होगा तो इस वाले में ए बीसे हैर कोतेंसिपे और यह जो पोटेंसिए डिफ्रेंस होगा कि यह किसकी वज़े से होगा को जो है डीउटू इलेक्ट्रिक फीड होगा क्यों तो पिसमें जो चार ओप्सन दिए दे उसमें यही कलेकट था कि इलेक्ट्रिक फीलल यह सब्रेश장 चल्म एंप इलेक्ट्रिक से व्हों दाता हूं बाकी जो गलत ओप्सन सेब उपटेंसिल प्रूजाँ से यहाँ बाक ता उसके बाद कहा था कि C Point पर मतलद जो Center है वह हाइस पोटेंसिल पर होगा वह भी गिलत है और एक option दियाता है कि C lowest potential पर होगा वह भी गिलत है सबसे ज्यादा potential कौन से point का होगा कि पॉइंट का और इसमें एक एलेक्ट्रिक पीट गेने टोप एक एक नेक्स था नाइन्थ कि यह वरा कुस्टन भी कई बहर किया हुगा एक बहुत बड़ा लूप है और इसके बीच में छोटा सा लूप है दोनों स्क्वाइर लूप है इसकी साइड तो है एल और इसकी साइड है स्मॉल है तो आप से कहता है कि इन दोनों के बीच में जो मीच्वल इंडेक्टेंस है वह किसके प्रपोर्शनल हो अब देखो अगर मैं बड़े लूप में आई करेंट प्लो करवा हूं तो यहां पर जो मैगनेटिक फिल्ड होगा यह पर्पोर्शनल टू एल आएगा यह समझ मारा होगा तो मैं क्यों मतलब कुछ ऐसे हो जागा पर्पोर्शनल टू एलाएगा कि नहीं है बताब जो है यह हो गया ठीक इसका मतलब इसमें जो फ्लक्स होगा पर्पोर्शनल टू एपने लोगा अजब फ्लक्स क्या होता है बी इंटू एस होता है और यहां पर जो एस होगा ठीक है एस क्या होगा जरा बताओ जो है एस एल स्क्वार होगा तो इसका मतलब फ्लक्स किसके प्रपोर्शनल होगा बताओ जो है हैं वाध सोगा प्रपोर्टशनल को एली स्ट्वार अपॉन अर्च अगर देखो तो ऐडैंट एभी प्रपोर्शनल लोगा कि यह फ्लख्स करेंट के भी पर कोशल होगा इसका मतलब जो फ्लाक्स होगा वो पुछ इस टाइब से होगा SUM-Constant Current एल इसक्वार अपॉन ऑर लास्ट में तुम जानते होगे जो मीच्वल इंडेटटेंस होता है वह फ्लक्स वर इनिट करेंट उता है कि इसका मदरी किसके प्रोपोर्शन आगिया है तो एले स्वार पॉर्शन आगिया होगा कि बाहर वाले लूप में तो उस केस में जो सेंटर में मेगनेटिक फीड होगा वह प्रपोर्शनल टु वन पॉन एल होगा इसका मुलब बीच वाले लूप में जो फ्लक्स पास होगा वह प्रपोर्शनल टू स्मॉल एले स्क्रेट उपन एल होगा और साथ में प्रपोर्शन टू करेंट तो हो गई होगा ठीक तो फ्लक्स कुछ इस टैप से आएगा कि कुछ कॉंस्टेंट इंटु आई इंटू एले आप ने इसमें तुम्हें थोड़ासा कैसे आएगा आप यह देखो कि अगर में मान लो सेर्कुलर कैल के सेंटर में देखो तो मैगनेटिक इतना होता ना मियू नॉट एनाई एक तरीके से यहां पर देखो प्रपोर्शन टू अपॉन अपॉन रीडियेस नहीं आ रहा है एक्जेक्टी वहां पर क्या हो जाए गुरता जो है वो प्रपोर्शन टू अपॉन अपॉन आएगा जब आप केल्पूर्शन करोगे तो यह आएगा यह तुम्हारा ना एक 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 प्लेन है पूरा इंपनेट तक जा रहा है और इसमें इस टैप से लूप रखा हुआ और इसमें करेंट फ्लो कर रही है तो तुम से कहता है कि पूरे एक्स वाई प्लेन से ठीक है पूरे एक्स वाई प्लेन से नेट फ्लक्स कितना होगा पूरे एक्स वाई प्लेन से नेट फ्लक्स कितना होगा इसका आंसर अगर आप देखो को तो जीरो होगा अगर मैं इसके चारों और मेंगनेटिक लाइंस देखुआ तो देखो कैसे निकल दिया है कैसे जारी बुकर को इसका मतलब यह ऐसे गई इसी टैप से यह हो गई यह मेंगनेटिक लाइंस हो गई है यह अब आप देखो कि xy plane को इसाइव गई अवही वापस आ जा रही है अगर आप देखो तो सारी गी सारी लाइन्स क्या हुरण यह जैसे यहां पर मानलों नीचे को तो यहां पर वही वाली लाइन फिर उपर को भी आ जारी अगर आप देखो गे तुझोए नहीं है यह कहलो आप जैसे यहां से देखो यह उपर गई तो फिर इधर एंटर भी कर गई अब सारी लाइन फिरके फिर वहीं से पास हो जा रही है तो इसका उन्द नेट लक कितना ह रहा होगा तो अल्टीमेटे सारी लाइंस भूंगा हमके पूरा फिर वह एक्सवाइब प्लेन को ही वह करती तो पूरा नेट लेक्स क्या हो जाएगा जी रहा जाएगा ठीक है नेक्स्ट इलेवन पर चलते हैं 8.4 मिली हिंडी इंड़क्टर था 6 ओम का रिजिस्टेंस था और 12 वोल्ड की बैटरी इससे कनेट करते हो ठीक तो तुम से कहता है कि कितने टाइम के बाद तो इससे करेंट में जो करेंट होगी वह वन एंपेर हो दुबारा देख लो एल की वेल्यू देखिए 8.4 मिली हिंडी रिजिस्टेंस भी आवाश 6 ओम और बैटरी देखिए 12 वोल्ड की तो आप से कहता है कि कितने टाइम के बाद सर्किट में जो करेंट होगी वन एंपेर करेंट होगी एक बास बताओ इन दोनों वेल्यूज को अगर आप देखो गए तो जो इस्टेडी स्टेट करेंट होगी यह 12 अपॉन 6 इसका मज़र 2 एंपेर होगी और यह जो वन एंपेर की करेंट है यह एक्ट्व में आई नॉट वाई 2 के एकवल है तो टाइम कितना लगेगा हाफ लाइप के एकवल होगा अगर आप इसको आप लाइप के एकवल होगा और हाप लाइप कितना होता हो तो एलन टू इंटू टाउवल और टाउवल कितना हो एल भाई आप के एकवल इनकी वेल्यू रख देना ना सेकेंड में क्याल से सामझ में आगया होगा कि स्टेड़ि स्टेट करेंट आ रही है और जो वन एंपिर की करेंट दे रिखिये वह उसकी हाफ है इसका मतला हमें जो टाइम लगेगए वो हाप लाइप लगेगा ठी और हाप लाइप कितना होता है लन टू इंटू राओवल और लन की वेले तूम जानते हो फोई पॉnd कि वेल्ट कि दो लूप से हैं कि ऐसे और ऐसे गए ठीक है और इसमें एक में करेंट बर्ड यह मालू यह है इसमें करेंट इंक्रेज करेंगे करेंगे रिपल करेंगे कुछ नहीं होगा एक से इस टाइप का था तो यह भी मेरे खाल से तुमने क्लास में किया होगा कि अगर करेंट बर्ड यह तो फिर यह एक दूसरे को रिपल करेंगे कि रिजन क्या होता देखो अगर मालो एक लूप में करेंट बर्ड रही है तो लैंज लौसे दूसरे वाले लूप में जो इंडियूस्ट करेंगी ओपोजी टेरेक्शन में आएगी ओड़ दो अपोजिटली करेंट्स एक दूसरे को क्या करती है तो रिपेल करती है एक बार दुवारा बता रहा हूं देखो एक लूप में करेंट बढ़ रही है तो अगर मैं लेंज लो लगाऊं तो बगल वाले लूप में जो करेंट आएगी वह अपोजिट डिरेक्शन में आएगी और अगर दो वा यह भी आपने किया होगा मेरे का से यह सिलिंड्रिकल डीजन में मैं मैंगनेटिक फील्ड अब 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 ताइम दे रहा है तो तुम से कहता है कि यहां से और डिस्टेंस पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो पर्पोर्शनल टू आर की किस पावर के साथ बेरी करेंगा इस टाइब के क्वेस्टन भी तुमने काफी किये होंगे एक्च्वल में यह इंड्यूस्ट इलेक्ट्रिक फील्ड की बात कर रहा है तुमने यह पढ़ा होगा इसमें सीधे-सीधे क्या करते हैं इमताओ एक्वल टू डीफाइब डीटी वाई का मितलब भी इंटू एसा आगया क्यों और यहां पर भी वेरी बिला तो ध्यान रखना तो यह हो गया एस इंटू डीवी बाई डीटी अब देखो एल तो क्या होता है यह वाली लेंट होती है यह वली जो लेंट था ही टू पाई र हो जाएगा क्यों लेकिन अरिया कौन सा होगा जिटने से फ्लक्स पास हो रहा क्यों यह लगों क्यों यह आगया तो यह पाई रस्पेर हो ना तो यहां से अगर आप E और R का वेरीएशन देखे हों क्यों आरका वेरीशन देखे हो तो इपर पोर्पोर्शन टू किया आएगा तो जो पॉन अपहूं-पॉर्पोर्शन टू पॉन पॉन आर के एक पिलागा जो यह मेरे कासी टूसमें तुमने किया होगा है नेक्स्ट है पोटीट है इसको इदर ले जा रहे हैं इसको इदर ले जा रहे हैं इसको यह अभी हमने किया हुआ है इसका भी मैं सही option बता देता हूं तो यह बताओ AD और BC दोनों में electric field होगा नहीं बताओ जाए ठीक है दोनों में electric field होगा तो इसका अब लेक्टिक field नॉन जीरो है इन बोथ AD and BC अभी किया था न कुछ देर पहले नहीं है इसमें electric field होगा ही होगा और इसमें भी लेक्टिक कि दोनों में electric कि लास्ट में 15 कि आपको दो लूप्स तीन अलग लग orientation में दिये थे जैसे एक यह हो गया एक ऐसे दिया था एक यह है एक ऐसे रखा था पर एक यह है और एक यह था आप से कहता है कि किस केस में दोनों के बीच में mutual index maximum होगा तो आपने मेरे खाल से पढ़ा होगा इस वाले केसमें इसमें सबसे ज्यादा लिंक होगा ना फ्लक्स कि मालूम मैं इस पर करेंट आई प्लोग करवाता हूं तो पहले वाले केस में इस वाले से जो को फ्लक्स लिंक होगा सबसे ज्यादा होगा क्योंकि अभी हमने करा था एम इक्वल टू क्या था बताओ फ्लक्स पर उनिट करेंट था न तो फ्लक्स जिस केस में सबसे ज्यादा मैकसिममम होगा नहीं है फ्लक्स अगर मैकसम लिंक है तो माब्यास सी बाते मीचिल इंडेक10 घ्र किया होगा एक्षम आपको लगी राओगा पहले केस में जब आप बड़े लूप मेंämेल पस्केशों तो खोटे लूप में सबसे ज्यादा फ्लक्स लिंक होगा तो उस केस में के decir misma के kandona ंऐ किया अध् Başकe कि इस लेक्ष। में इतना ही आफ geweं। इस लेक्षर में करते हैं बागी कहगे बागी प्रिवलेजर में थाजिए ने जुट्यर में थी है थाज कोदिए